Hello friends, welcome to my TET classes. Friends, आज हम पढ़ेंगे बाल विकास और बाल विकास में जो हम पेडागोजी पढ़ने वाले वो प्रश्नों के थ्रू ही हम पढ़ेंगे। तो ठीक है, आज हम अपना स्टार्ट करते हैं बाल विकास पेडागोजी का फर्स्ट पार्ट। तो आइए स्टार्ट करते हैं, प्रश्नों को देखते हैं। यहाँ पे जो प्रश्न है वो आपके पुराने बुकलेट से भी इक्का दुक्का प्रश्न लिए गए हैं और उन्हीं के बेस पे कुछ नए प्रश्नों को मैंने लिया है। अगर आपको कैसा लगा इसको, इस बारे में मुझे कमेंट करके एक बार जरूर बताएं, ताकि मैं इसी तरह के प्रश्न उठाऊं, क्योंकि मेरी नजर में तो Ctet में इसी तरह के क्वेश्चंस आते हैं, इसलिए मैं ऐसे क्वेश्चंस लूंगी पेडागोजी के नजर से। बाकी जो अभ्यास के नजर पे आपके थ्योरी में से आता है उसके लिए अलग से हमारी बनेगी। तो फिलहाल हम चलते हैं पेडागोजी पे। तो देखिए हमारा जो पहला प्रश्न है वो क्या है। पहला प्रश्न है, प्रतिभाशाली विद्यार्थी अपनी क्षमताओं को तब विकसित कर पाएगा जब आपको उनको क्या देंगे। तो देखिए ऑप्शन देखिए, बार बार उनकी परीक्षाएं होंगी। प्रतिभाशाली होने का मतलब ये नहीं है कि आप उसकी बार बार परीक्षाएं लें, तो ये ऑप्शन आपका गलत होता है। हर ऑप्शन पे आप एग्जाम रूम में बैठे हैं, हॉल में बैठे हैं, तो आप अपना टिक जरूर लगाते चलिएगा, वो आपको काफी हेल्पफुल देंगे। क्योंकि पढ़ने के बाद कभी-कभी दिमाग से ये निकल जाता है कि आपके लिए पॉइंट सही समझ में आया कि गलत, तो आप टिक लगा देंगे तो आपके लिए काफी हेल्प होगा। जैसे मैंने यहाँ पे रॉन्ग का निशान लगा दिया कि ये गलत पॉइंट है। फिर है, वे अन्य विद्यार्थियों के साथ अधिगम प्रक्रिया में जुड़ते हैं। ये तो ठीक है, वो तो अन्य विद्यार्थियों के साथ ही जुड़े रहते हैं। अगला है, उन्हें अन्य विद्यार्थियों से अलग किया जाए। अलग क्यों करेंगे भाई? अलग करने की कोई तो प्रक्रिया है ही नहीं कि आप अब आ, वो पढ़ने में बहुत ज्यादा तेज बच्चा है या फिर पढ़ने में बहुत ज्यादा कमजोर है तो आप उसे अलग करें, ये तो बिल्कुल ही नहीं है। अगला पॉइंट है, वे निजी कोचिंग कक्षाओं में पढ़ेंगे, ये तो एकदम ही नहीं होगा। तो देखिए यहाँ पे आपका एक ऑप्शन बचता है, वे अन्य विद्यार्थियों के साथ अधिगम प्रक्रिया में जुड़ते हैं। तो ये क्या होता है, प्रतिभाशाली विद्यार्थी अपनी क्षमताओं को विकसित कर लेगा, क्योंकि आप उसे अलग कर देंगे तो वो उसके लिए थोड़ा सा टाइट माहौल हो जाएगा, तो ऐसी कंडीशन में उसको आगे नहीं कर पाएगा। तो यहाँ से जो ऑप्शन सही बनता है वो ऑप्शन बी आपका एकदम सही बनता है। अगला क्वेश्चन देखिए दिया है, शिक्षकों को अपने विद्यार्थियों की त्रुटियों का अध्ययन करना चाहिए क्योंकि वह प्राय की ओर संकेत करते हैं। किसकी ओर संकेत करते हैं? त्रुटियों। यहाँ पे दिया है कि त्रुटियों का अध्ययन करना चाहिए, तो किस ओर आप ऑप्शंस देखिए, योग्यताओं के अनुसार समूह बनाने हेतु दिशा निर्देश, ये तो पॉइंट सही लग रहा है क्योंकि भाई हम उनके त्रुटियों का अध्ययन करेंगे तो उनको उस हिसाब से समूह में डिवाइड कर सकते हैं। फिर दिया है भिन्न प्रकार की पाठ्यचर्या की आवश्यकता। भिन्न प्रकार की पाठ्यचर्या क्यों लेंगे, ये तो नहीं सही लग रहा हमें, तो ये तो गलत है। फिर उनके ज्ञान की सीमा, उनके ज्ञान की सीमा का निर्धारण करना, ये भी सही पॉइंट लग रहा है।
अगला पॉइंट दिया है आवश्यक उपचारात्मक युक्तियाँ। तो ये भी पॉइंट सही लग रहा है। यहाँ से देखिए लगभग आपके तीन पॉइंट सही लग रहे हैं, लेकिन अपने प्रश्न पर ध्यान दीजिए, पूछा है कि त्रुटियों का अध्ययन करना। जब आप त्रुटियों का अध्ययन करेंगे तो उन त्रुटियों के अध्ययन के अकॉर्डिंग ही आप अपने बच्चों को टीच करेंगे। तो ऐसी कंडीशन में क्या करेंगे आप, आवश्यक उपचारात्मक युक्तियों को यूज करेंगे, क्योंकि त्रुटियों का अध्ययन करना का मतलब आप निदानात्मक प्रक्रिया को अपना रहे हैं। तो अगर निदानात्मक प्रक्रिया को अपना रहे हैं तो आपको फाइनली फिर क्या हो, उपचारात्मक युक्तियों को यूज करना पड़ेगा। तो यहाँ से जो आपका ऑप्शन बनता है वो डी ऑप्शन सही बनता है। तो देखिए यहाँ पे भी आपका ये सही पॉइंट लग रहा था यहाँ पर भी, लेकिन प्रश्न को फिर से एक बार देखिए क्या पूछा गया, उसके हिसाब से आप अपना आंसर सेलेक्ट कीजिए। आगे देखिए अगला क्वेश्चन दिया है, विद्यार्थी के सीखने में जो रिक्तियां रह जाती हैं या त्रुटियां रह जाती हैं उनके निदान के बाद होना चाहिए। अभी ऊपर के क्वेश्चन से ये क्लियर हुआ कि अगर आप निदान कर रहे हैं, निदानात्मक शिक्षण कर रहे हैं, तो उसके बाद आप उपचारात्मक शिक्षण करेंगे। आप ऑप्शन देखिए अपने, सभी पाठों को व्यवस्थित रूप से दोहराना, बी है शिक्षार्थियों और अभिभावकों को उपलब्धि के बारे में बताना, ये भी तो नहीं होगा। समुचित उपचारात्मक कार्य या सघन अभ्यास कार्य, सघन अभ्यास कार्य ये भी गलत हो रहा है। आपका जो बी ऑप्शन है ये भी आपको कहीं ना कहीं से गलत फील हो रहा होगा। सभी पाठों को व्यवस्थित रूप से दोहराइए, जरूरी नहीं है कि हर पाठ को दोहराया जा सके, तो यहाँ से ये भी पॉइंट गलत नजर आता है। अगर जो सही होता है वो होता है कि समुचित उपचारात्मक कार्य करना ही हमारा उद्देश्य होना चाहिए उन रिक्तियों को दूर करने के लिए। आगे देखिए, आगे हमने जो प्रश्न किया है वो है कि अधिगम की सबसे अच्छी विधि है। देखिए अधिगम आप ज्ञान बच्चे में डालना चाहते हैं तो कौन सी विधि सबसे अच्छी होगी, तो यहाँ पे सूत्र दिए गए हैं अज्ञात से ज्ञात की ओर। अब जो चीज बच्चे को पता ही नहीं है यानी कि अज्ञात है, उससे बताकर आप ज्ञात की ओर चलेंगे, ये थोड़ा सा मुश्किल पैटर्न लगता है। ठीक है, दूसरा बी पॉइंट देखिए, कठिन से सरल की ओर। जो चीज बच्चा भी नहीं जानता, कठिन है जो उसके लिए, उसे समझाकर आप सरल चीज को समझाना चाहें तो ये तो मुश्किल होगा ना, या तो आप सरल से कठिन की ओर चले, ये भी ऑप्शन लगभग गलत है, ये भी गलत। अब तीसरा है ज्ञात से अज्ञात की ओर। जो चीज बच्चे को ज्ञात है, पहले से ही मालूम है, अगर उन पॉइंट्स को इकट्ठा करके आप जो चीज बच्चा नहीं जानता उसकी ओर इंगित करेंगे तो शायद बच्चा समझ जाए, ये तो सही है। अगला है स्थूल से सूक्ष्म की ओर, ये भी पॉइंट गलत हुआ। तो यहाँ जो एक सबसे अच्छी विधि होती है वो है ज्ञात से अज्ञात की ओर चलना, ये शिक्षण सूत्र है। तो आपका ऑप्शन यहाँ से सी ऑप्शन सही बनता है। आगे दिया है शिक्षण है, शिक्षण क्या है, यानी कि जो आप पढ़ा रहे हैं वो क्या है। एक अंत प्रक्रिया है, अंत प्रक्रिया तो है, जाहिर सी बात है, क्योंकि किसके छात्र और अध्यापक के बीच में अंत प्रक्रिया होती है। फिर ये सीखने में सहायक है, जाहिर सी बात है, हम नहीं जानते, हमें अध्यापक पढ़ा रहा है तो वो हमारे सीखने में सहायक है, ये पॉइंट सही हुआ। फिर है एक परिपक्व एवं दूसरे अपरिपक्व व्यक्ति के मध्य संबंध, जाहिर सी बात है, ये भी सही पॉइंट है।
एक परिपक्व यानी कि अध्यापक और दूसरा क्या है, परिपक्व होते हैं, उनके बीच में संबंध स्थापित होता है, ये भी पॉइंट सही है। तो यहाँ से देखिए आपके तीनों पॉइंट सही बन रहे हैं और तो चौथा पॉइंट ऑप्शन में ही दिया गया है कि उपयुक्त सभी। तो यहाँ पे आपका जो सही ऑप्शन बनता है वो ऑप्शन डी बनता है कि शिक्षण उपयुक्त सभी है। कौन है? एक अंतर प्रक्रिया है, सीखने में सहायक है और एक परिपक्व एवं दूसरे अपरिपक्व व्यक्ति के मध्य में संबंध है। अगला क्वेश्चन देखिए, यह कुछ छात्र रटने पर विशेष ज़ोर देते हैं, इसलिए उनमें क्या होगा? बुद्धि का विकास नहीं होगा, रटना बुद्धि के विकास को इंगित नहीं करता, इसलिए ये ऑप्शन गलत हो गया। फिर दिया इस बात का विवेक नहीं होता कि क्या ज़रूरी और क्या गैर ज़रूरी है, ये तो सही पॉइंट लग रहा है, लेकिन आगे हम देखते हैं। उनमें मौलिक चिंतन की शक्ति पैदा नहीं होती। ज़ाहिर सी बात है, जब वो विवेक से काम ही नहीं लेंगे तो ऐसी कंडीशन में उनमें मौलिक चिंतन की स्थिति तो बनेगी ही नहीं। उनके लिए परीक्षा पास करना कठिन नहीं होगा, ये तो ऑप्शन एकदम गलत हो गया। अब देखिए आपके पास बचते हैं दो ऑप्शन। इस बात का विवेक नहीं होता कि क्या ज़रूरी और क्या गैर ज़रूरी, ये भी पॉइंट सही है, उनमें मौलिक चिंतन की शक्ति चल, तो मौलिक चिंतन जब रहेगा तभी तो विवेक का वो काम लेंगे और ये जानेंगे कि क्या ज़रूरी और क्या गैर ज़रूरी। तो ऐसी कंडीशन में आपका ऑप्शन सी एकदम सही बनता है और ऑप्शन डी आपका गलत साबित होता है। यानी कि अगर जो बच्चे रटने पर विशेष ज़ोर देते हैं तो उनमें मौलिक चिंतन की शक्ति पैदा नहीं हो पाती, वो सही गलत का फैसला नहीं कर पाते, क्या ज़रूरी हो क्या गैर ज़रूरी। आज का लास्ट क्वेश्चन देखिए लिया है, बच्चों में स्व अनुशासन की भावना किस प्रकार विकसित की जाए या किस तरह से पैदा की जाए, तो क्या करेंगे आप उसके लिए? बच्चे में स्वयं से जागे, ज़बरदस्ती नहीं, थोपा नहीं जाएगा उन पर। तो कहा जाए ना, कठोर अनुशासन में रखकर, कठोर अनुशासन में रखकर बच्चा अनुशासित तो रहेगा, लेकिन उसके अंदर से स्व अनुशासन नहीं जागेगा, इसलिए ये पॉइंट गलत हुआ। अगला ध्यान, उन्हें अनुशासन में रहने के लाभ बताकर, लाभ कितना ही क्यों ना हो, बच्चा कभी अनुशासन में नहीं रहना चाहता, तो ऐसी कंडीशन में ये ऑप्शन भी आपका गलत हो जाता है। अगला ऑप्शन है अनुशासनहीनता पर उन्हें दंड देकर। अनुशासनहीनता है वो अनुशासनहीन अगर उन्हें दंड देंगे तो डरेंगे ज़रूर, बट उनके अंदर फिर भी वहाँ पे स्वयं के प्रति वो अनुशासन की भावना नहीं जगेगी, तो इसलिए ये ऑप्शन भी गलत हो जाता है। फिर बचता है कि उन्हें ज़िम्मेदारी सौंप कर, ये पॉइंट आपका एकदम परफेक्ट सही है। कैसे, जैसे आप उन्हें ज़िम्मेदारी सौंपेंगे तो वो उस कार्य को अपना समझकर उस हिसाब से हैंडल करना करेंगे। तो ऐसी कंडीशन में क्या होगा, उनमें स्वयं से अनुशासन जागेगा, क्योंकि उन्हें दूसरों को हैंडल करना है। तो ऐसी कंडीशन में वो स्वयं ही अनुशासित हो, उसके अंदर से वो अनुशासन की भावना पनपेगी। तो यहाँ जो ऑप्शन सही होता है वो ऑप्शन डी एकदम सही होता है कि उन्हें ज़िम्मेदारी सौंपकर आप स्व अनुशासन की भावना का विकास कर सकते हैं बच्चे के अंदर। तो फ्रेंड्स आज के लिए केवल इतना ही। अगली वीडियो में आपसे बहुत जल्द मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार।